आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Amniocentesis is based on, पूछा गया है कि Amniocentesis जो है वो किस के ऊपर बेस्ड है। तो बेसिकली Amniocentesis जो है ये एक ऐसा प्रोसेस होता है जहाँ पे एमनियोटिक फ्लूइड को कलेक्ट किया जाता है और ये एमनियोटिक फ्लूइड को कलेक्ट करके क्या किया जाता है कि यूज़ किया जाता है या फिर फीटस में से लिया जाता है और उसको बाहर लेबोरेटरी में चेक किया जाता है कि फीटस का जो जेनेटिक कॉम्पोजिशन है वो क्या है। और जेनेटिक कॉम्पोजिशन के साथ साथ ये भी चेक किया जाता है कि इसके क्रोमोसोमल कंडीशंस जो हैं वो क्रोमोसोमल कंडीशंस क्या है। तो चलिए देखते हैं कि कौन सा ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। तो फर्स्ट है chromosomal pattern in amniotic fluid. तो यही चीज़ है जो कि हम लोग अभी डिस्कस कर रहे थे, इसलिए फर्स्ट ऑप्शन जो कि क्रोमोसोमल पैटर्न बोला गया है किसी भी ऑर्गेनिज्म का, वो हम लोग एमनियोटिक फ्लूइड के हिसाब से ही जान सकते हैं। और ये बेसिकली एमनियोटिक फ्लूइड तब पाया जाता है जब फीटस जो है वो मदर के वुम्ब के अंदर एमनियन लेयर में रहता है। वही नेक्स्ट है अमाउंट ऑफ एमनियोटिक फ्लूइड, लेकिन ये करेक्ट नहीं है। और उसके बाद है कॉम्पोजिशन ऑफ एमनियोटिक फ्लूइड, लेकिन कॉम्पोजिशन जो है वो भी यहाँ पे करेक्ट नहीं होता है, क्योंकि कॉम्पोजिशन जो है वो एक येलो फ्लूइड सिक्रीट होता है जो कि प्रोटेक्शन ही मेन काम होता है। वही नेक्स्ट होता है पैटर्न ऑफ क्लीवेज, लेकिन पैटर्न ऑफ क्लीवेज इससे समझ में नहीं आता है। तो जो करेक्ट ऑप्शन है वो है फर्स्ट ऑप्शन और उसी को हम यहाँ पे टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।